नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी हिंदी प्रोग्राम की प्रस्तुति Chameli में मैं आप सबकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका स्वागत करती हूँ। आपसे जुड़े रहने की, इस रिश्ते को बरकरार रखने की दूरदर्शन की हमेशा से ये कोशिश रही है कि हम आपके समक्ष ऐसे इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स को लेकर आए जो आपसे बात करें, आपकी ज़िंदगी में एक मायना क्रिएट करें। रिश्तों की जब बात आती है, रिश्तों को सींचना, संवारना, उन पर मेहनत करना बहुत ही मुश्किल काम है। रिश्तों की एक ऐसी ताकत होती है जो हमें समाज में रहने की, जो हमारी पर्सनल ज़िंदगी में हमें ग्रो करने की, हमें आगे बढ़ने की ताकत देती है। रिश्तों पर आज बात करने के लिए, अपने रिश्तों को किस तरह से मजबूत बनाएं, ना केवल अपनी पर्सनल लाइफ में बल्कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, एक सामाजिक रूप में, आज हमसे बात करने आ रहे हैं हमारे स्टूडियो में Dr. Ajai Kumar Agrawal जी, जो कि एक पीआर कंसल्टेंट है, एक पीआर एक्सपर्ट है, इंडस्ट्री के एक बहुत ही जानी मानी हस्ती हैं, जिन्होंने किताबें लिखी हैं, कई सारे अवार्ड्स मिले हैं। अपनी ज़िंदगी में पीआर को यानी कि रिश्तों को किस तरह से ग्रो किया जाए, अपने आप को पावरफुल बनाया जाए, ताकि आप ना केवल एक सक्सेसफुल इंसान बन सके बल्कि एक बहुत ही खुश इंसान बन सके। Thank you doctor Ajay ji, thank you so much for joining us in Doordarshan today.
Thank you Poonam ji for inviting me to this program. I must, मैं चाहूँगा कि दूरदर्शन को भी धन्यवाद देना चाहूँगा कि इस प्रोग्राम में बुलाया मुझको और इस बात के लिए इंटरेक्ट करने की लोगों को कि पीआर क्या होता है, पीआर के public relations, PR means public relations, उसके बारे में कैसे कर सकते हैं उसको। पब्लिक रिलेशंस एक ऐसी चीज़ है, अगर आप हर आदमी पीआर करता है लेकिन उसको इम्पोर्टेंस नहीं देता है।
जी,
अगर हम पीआर को इम्पोर्टेंस दें तो मेरे हिसाब से success will follow the person. We need not, हमको सक्सेस के पीछे भागने की जरूरत नहीं है, सक्सेस हमारे पीछे भागेगी।
जी, ये आ, मतलब आपने बताया जैसे पीआर सब करते हैं, पब्लिक रिलेशंस, बट हमें पता नहीं होता। आ, आप कम से कम थर्टी थर्टी फाइव इयर्स से पीआर के इस फील्ड में जुड़े रहे हैं, आप पीआर मतलब कर रहे हैं ऐसे बोला जाए, आप बैंक में भी काफ़ी सीनियर पोजीशन में थे, तो ये पीआर की जर्नी आपकी आ, किस तरह से स्टार्ट हुई? आपने कब रियलाइज़ किया कि मुझे भी पीआर में बहुत इंटरेस्ट है और इस ये बहुत ज़रूरी भी है हमारे लिए? आपकी इस जर्नी के बारे में हमें बताइए।
ये वेरी इंटरेस्टिंग जर्नी है मेरी। <laughs> मेरे फादर जो थे वो सोशल एक्टिविस्ट थे।
अच्छा।
तो सोशल एक्टिविस्ट होने की वजह से उनके पास जो है रोज़ चार या पांच लोग आते थे, हमारे घर पे आते थे, डिनर पे या लंच पे आते थे।
अच्छा।
तो उनका नेचर था, हम पांच भाई बहन थे, तो पांचों को बुला के कहते थे आओ इंट्रोडक्शन करके, नमस्ते करके, इंट्रोडक्शन दे के जाओ।
जी। अच्छा।
तो वहाँ से मेरे अंदर ये फीलिंग हुई कि मैं किसी से सबसे बात करने की इच्छा करती थी और जो है मिलता था लोगों से, वहाँ से डेवलप हुआ।
जी।
उसके बाद मैं जब बरेली कॉलेज में मैं कॉलेज में ग्रेजुएशन कर रहा था तो वहाँ पर भी मैंने एक मैगजीन थी, उसमें कॉलेज की मैगजीन में भी एक आर्टिकल लिखा था।
जी। अच्छा।
उसके बाद वहाँ पर मैं कई आ, सात न्यूज़पेपर्स का करस्पॉन्डेंट भी था। मेरे को शौक़ था।
अच्छा।
ये क्या वो पीआर है, पब्लिक रिलेशंस ऐसा है, ये पैशन होना चाहिए।
जी।
तो मेरे को मैंने वहाँ पे लिखा अपना, वहाँ पर सेवी न्यूज़पेपर में मैं अपना लिखता रहता था। उसके बाद मैं यूनिवर्सिटी कैप्टन खो खो था, यूपी का स्टेट प्लेयर था। तो इस तरह से मैं कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करता रहता था।
अच्छा। जी।
फिर मैंने एलएलबी करने के बाद बैंक में मेरी नौकरी लगी और सेंट्रल बैंक मैंने ज्वाइन किया as a clerk in 1978।
जी। अच्छा।
जी, वहाँ पर भी मैंने जा वहाँ जाने के बाद मैं यूनिवर्सिटी कैप्टन खो खो था, तो दूर ऑल इंडिया रेडियो ने मेरा इंटरव्यू लिया था कि interview with captain kho kho player.
अच्छा। Okay.
उसके बाद जो है मैंने कई सारे प्रोग्राम्स दिए ऑल इंडिया रेडियो पे, दूरदर्शन नहीं था वहाँ पर, ऑल इंडिया रेडियो का वहाँ पर था।
जी।
और उसके बाद मैंने बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में वहाँ पे आर्टिकल लिखना शुरू किया।
अच्छा।
तो उससे क्या होता है, मेरे को और थोड़ा सा मोटिवेशन मिला और मैं कुछ ना कुछ शुरू से नेचर है कि मैं I want to be different from others.
अच्छा।
कि क्या होता है कि रिकग्निशन आपको जब ही मिलेगा जब आप दूसरे से, सारे लोग जो काम कर रहे हैं वही आप करेंगे तो रिकग्निशन नहीं मिलता।
जी, आप भीड़ में नहीं चलना चाहते थे।
भीड़ में नहीं चलना चाहता, भीड़ में चाहता हूँ कि भीड़ में मैं अलग दिखाई दूँ।
अच्छा।
और मैं आज इसी पे हम लोग बात करेंगे कि भीड़ में आप लोग कैसे अलग दिखाई दे जिससे कि आपको सक्सेस मिले, उसके लिए बहुत ज़रूरी है।
जी, इंटरेस्टिंग। मतलब आज की जो जनरेशन है हमारी, ये रियलाइज़ नहीं करती है कि पीआर का जो एक महत्व है, उसका जो इम्पोर्टेंस है। एक तो लोगों में आजकल पेशेंस कम है, रिश्तों में इन्वेस्ट करना, पीआर में इन्वेस्ट करना, चाहे वो किसी के साथ भी हो, उसमें बहुत समय लगता है, उसको नर्चर करना बहुत ज़रूरी है। पेशेंस नहीं है आज के लोगों में। आप जो बता रहे हो कि ये जो जर्नी है एक एक किसी के साथ रिश्ता बनाने की, उसमें ज़रूरी, आज भी जैसे कोई आके हमें सड़क पे नमस्ते कर देता है या हाय कर देता है, एक बार के लिए हम ज़रूर सोचेंगे कि अरे इसने क्यों मुझे हाय बोला, ज़रूर इसका कुछ एजेंडा होगा, बट कोई ज़रूर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है।
जी।
तो आप आज की जो यूथ है, आज की जो जनरेशन है, उन्हें आप किस तरह की सलाह देना चाहेंगे कि अपनी निजी ज़िंदगी में भी, प्रोफेशनल ज़िंदगी में भी पीआर का क्या महत्व है, क्या रोल है, हमें किस तरह से पीआर की जो जर्नी में इन्वेस्ट करते रहना चाहिए?
देखिए, पीआर सब करते हैं, जैसा आपने कहा हर आदमी पीआर करता, पब्लिक रिलेशंस करता है।
जी।
इवन पीआर जो है जानवर भी करता है, बच्चा भी करता है, बड़ा भी करता है, जवान भी करता है, सब करते हैं, लेकिन उसकी इंपॉर्टेंस नहीं मालूम है।
अच्छा। जी।
अगर आपके घर में कोई पेट डॉग है, अब मैं एग्जांपल देता हूँ आपको, अगर आपके घर में पेट डॉग है और आप जब ऑफिस जाने के लिए तैयार होती हैं तो उसको मालूम है कि आप ऑफिस जा रही हैं अभी आप, वो आपके पीछे आगे पीछे वो घूमता रहेगा और जब तक वो आप बाहर नहीं जाएंगी आपको गेट तक छोड़ने आएगा, उसके बाद जो है वापस चला जाएगा।
हाँ, हाँ। जी। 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 बिल्कुल। <laughs> जी। जी।
फिर शाम को जब आएंगी, घंटी आप बजाएंगी, घंटी बजाते ही सबसे पहले वो गेट पे आएगा और आगे पीछे फिर घूमता रहेगा, और जब तक आप उसको पैट नहीं करेंगी, हग नहीं करेंगी, वो छोड़ेगा नहीं आपको।
बिल्कुल।
<laughs> तो क्या कहना चाहता है कि मैंने आपको मिस किया, बात कर नहीं सकता है, तो जब बात नहीं कर सकता तो कैसे अपने को एक्सप्रेस करेगा?
जी।
वो ऐसे एक्सप्रेस करता है कि मैं आपको मिस किया, I love you.
How sweet. तो हर हर इंसान I think her living thing if I may say recognition का, प्यार का भूखा होता है।
जी हाँ।
तो आप अगर अपनी तरफ से ये एक कोशिश करें कि आप उन्हें सुनें, आप उनकी बात पे ध्यान दें, आप उनके साथ जिस थोड़ा सा समय बिता लें, I think वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप है उस रिलेशनशिप को काफ़ी आगे तक लेके जाने के लिए। तो ऐसी आपकी पर्सनल एक्सपीरियंसेस के बारे में हमें uh, कुछ बताइए जहाँ पे आपने पीआर को बहुत ऐसे सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट किया है, यूज़ किया है।
देखिए पीआर पे मैं बता रहा आपको, जब मैं हैदराबाद आया था,
जी।
I was not, मेरे को पीआर की एबीसीडी नहीं मालूम थी, लेकिन मेरा जैसे मैंने बताया ना आपको, I want to be different from others.
अच्छा। जी।
और जहाँ भी क्या होता है, जहाँ भी जाएं आप अपना जो है, आप अपनी प्रेजेंस को लोगों को महसूस कराएं।
जी।
जनरली लोग क्या करते हैं, जाते हैं, खाना पीना खाया, मिले और मिलते किसी से नहीं, वापस आ जाते हैं।
जी।
That is not where. मेरा ये कहना का मतलब है कि आप जहाँ भी जाइए, लोग आपको बारे में जाने, सुने और पहचाने कि भाई आप आए मज़ा आया, आप नहीं आए मज़ा नहीं आया।
जी।
सो you should, जो लोगों से जाइए आप मिलिए, उनके बारे में जानिए, वो आपके बारे में जानेंगे।
जी।
और प्यार ऐसा नहीं कि नई चीज़ है, ये सालों से चला रहा है, लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस जो है अभी कुछ, अभी हमारे देश में कुछ साल पहले ही शुरुआत हुई है, इसकी इम्पोर्टेंस मिली है।
जी। जी।
अब देखिए आपका बच्चा है, छोटा बच्चा पैदा बच्चा रोता है, बोल नहीं सकता, भूख लगी होती है, क्या करता है, रोता है।
जी। जी। रोता है, हाँ।
क्यों रोता है? वो माँ को बताता है कि मैं भूखा हूँ, मेरे को खाना, ये दूध चाहिए।
जी।
तो वो भी प्यार है। That is प्यार is also nothing but a communication.
अच्छा। Ji.
How you, कैसे आप कम्युनिकेट करेंगे, कैसे लोगों से बात करेंगे, कैसे उनको बताएंगे आप क्या करना चाहते हैं, आपको क्या चाहिए।
जी, एक बहुत ही अच्छी बात है आपकी कि आपको पीआर में इंटरेस्ट है, आप पिछले थर्टी थर्टी फाइव इयर्स से पीआर के इस फील्ड में है, बैंक में भी आपने पीआर किया है।
इस चीज़ को आपने प्रोफेशनली भी किया है, मतलब आपने पीएचडी करी है, आपने पढ़ाई करी है, तो इस जर्नी के बारे में भी हमें बताइए कि आपने 65 की एज में पीएचडी, 62 की एज में आपने पीएचडी किया है, तो ये भी अपने आप में एक बहुत ही मोटिवेटिंग फैक्टर है।
62 की, सिक्सटी जी।
हमारी जो ऑडियंस आज देख रही है, एज कोई बैरियर नहीं होता अगर आप ज़िंदगी में बहुत ही पैशनेट है कुछ करने के लिए।
जी।
जीता जागता आज एग्जाम्पल हमारे साथ डॉक्टर अजय जी हैं। तो ये बताइए कि आपको ये इच्छा कैसे हुई कि इस ए, एक एज में आने के बाद भी आप में ये जज्बा था कि नहीं मुझे पढ़ाई करनी है?
देखिए, मैं आपको <laughs> बताता हूँ, मेरे पेरेंट्स को ये था कि मैं डॉक्टर बनूँ, तो मैं इतना इंटेलिजेंट नहीं हूँगा या नहीं था कि मैं डॉक्टरी में नहीं जा पाया।
अच्छा। जी।
और मैं एलएलबी मैंने किया था, मैंने कोई मैं इच्छा थी, ये इच्छा थी कि मैं जुडिशियल सर्विसेज में जाऊँ, लेकिन जो लिखा होता है, डेस्टिन्ड होता है, वो आपको वही मिलता है।
अच्छा। बिल्कुल।
मैं जिस दिन मेरा लॉ का रिजल्ट आया, मैंने यूनिवर्सिटी में सेकंड पोजीशन आई थी और मैं उसी दिन मेरा बैंक का अपॉइंटमेंट लेटर आया।
अच्छा। ओ।
तो सब लोगों ने बोला भाई बहुत किस्मत वाले हो, जाओ जाके ज्वाइन कर लो, पढ़ाई वहाँ कर लेना।
अच्छा।
अब आपको एक और मज़ेदार बात बताता हूँ, मेरे को बैंक के बाबू के नाम से चिढ़ती, बैंक के क्लर्क को बाबू बोलते हैं, उसके नाम से चिढ़ती, लेकिन बनना पड़ा।
अच्छा। जी। जी।
लेकिन वहाँ पे भी जाने के बाद मैंने अपने को आउटस्टैंडिंग रखा।
जी।
वहाँ पर मैंने सोशल क्लब ज्वाइन किया था, लियो क्लब, लायंस का यूथ विंग है, लियो ज्वाइन किया था, प्रोग्राम्स करता था।
जी।
जैसे मैं क्लर्क था, लेकिन वहाँ पे रामपुर डिस्ट्रिक्ट में लोग जानते थे, हाँ अजय अग्रवाल नाम का कोई आदमी है।
अरे वाह!
ऐसे ही मैं क्या नाम जो है कुछ ना कुछ करता रहता था।
जी।
तो कहीं भी आप जाइए, एक अपनी आप जो है और आपके चारों तरफ होना चाहिए। आप लोगों को बताइए, लोगों से मिलिए, बातचीत करिए, छाप छोड़ के जाइए।
अपनी छाप छोड़ के जाइए। जी।
जहाँ भी आप जाएँ अपनी छाप छोड़िए।
जी।
अब इसे मैं फिर यहाँ पे बैंक ने एडवर्टाइज किया था पीआरओ की पोस्ट का, पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर की पोस्ट का, तो उन्होंने 10 पीआरओ लिए थे पूरे इंडिया के लिए।
अच्छा। जी।
तो मेरे को हैदराबाद पोस्ट किया था।
अच्छा।
अब जब हैदराबाद आया था, मैं एक आदमी को भी नहीं जानता था।
अच्छा।
हाँ, लेकिन मैंने जब बताया ना कि मेरी जो इच्छा है कि डिफरेंट, तो मैंने यहाँ पे आने के बाद बहुत काम किया।
जी।
मैंने 2 नेशनल अवार्ड भी लिए यहाँ पर, एक Indira Gandhi national integration award था, एक यूनिटी अवार्ड था, और बहुत सारे अवार्ड्स और भी लिए उस समय शुरू में।
अरे वाह! अच्छा।
कमल पत्रा अवार्ड जिस चीज़ में young outstanding award at the state level.
अरे वाह!
तो कुछ ना कुछ मैं करता रहता था। बैंक में भी उस ज़माने में 84 की बात है जब मैं आया था, उस ज़माने में बैंक में, बैंकों में पब्लिसिटी नहीं होती थी।
जी। ओके।
मैंने यहाँ पे आके पब्लिसिटी शुरुआत की। मैंने समथिंग डिफरेंट I started. Hari कथा बुर कथा प्रोग्राम्स होते थे, उनको टीम को लेके जाता था और वहाँ पे वो प्रोग्राम कराते थे।
अच्छा।
क्या उनके थ्रू जो आपको क्या टारगेट आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा।
ओके।
अगर आपको रूरल एरियाज में जाना है तो रूरल एरियाज के लिए टारगेट आपका जो मीडिया है वो डिफरेंट है, शहर के लिए आपका मीडिया डिफरेंट है।
जी। जी।
तो उसको अपने टारगेट के हिसाब से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं वहाँ पे उनको लेके जाता था और उसी बीच में ह्यूमरस वे में हमारी बैंक की स्कीम बताते थे गाँव वालों को, तो उनको इंटरटेनमेंट भी होता था, क्योंकि उस ज़माने में कुछ इंटरटेनमेंट नहीं था, खाली दूरदर्शन था।
अच्छा। जी। जी।
कि इंटरटेनमेंट के लिए उनको मज़ा आता था, इंजॉय करते थे और क्या नाम वो प्रोग्राम देखते थे।
जी।
तो ऐसे ही मैंने कुछ ना कुछ करता रहता था। और मैंने बैंक में भी आ, लोगों से, जैसे मैं न्यूज़पेपर में जाता था, आपको मज़ेदार बात बताऊँ, ऑल इंडिया रेडियो में जाता था, लोग ये समझते थे ऑल इंडिया रेडियो वाले मैं वहीं का एम्प्लॉई हूँ।
अच्छा। <laughs> जी।
दूरदर्शन में मैं आता था यहाँ पर तो लोग समझते थे मैं दूरदर्शन का एम्प्लॉई हूँ।
अच्छा।
तो मैंने क्या था, मैं पर्सनल रिलेशनशिप डेवलप करता था।
जी।
लोग क्या करते हैं कि काम हो गया भूल गए, that is not public relations.
Okay.
काम होने के बाद रिलेशनशिप मेंटेन करिए आप, उसको निभाइए, तभी आपको सक्सेस मिलेगी, तभी लोग आपको याद करेंगे, नहीं तो कह देंगे अरे यार ये तो बेकार आदमी है।
जी। जी। क्योंकि फ़ायदा नुकसान देखते हैं, मतलब मेरा फ़ायदा क्या है इस इस रिश्ते से जुड़ने में, मेरा फ़ायदा क्या है इस इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करने से। बट ये I think PR की एक बहुत बड़ी खूबसूरती है कि आपको ज़रूरी नहीं है हर चीज़ में फ़ायदा ढूंढना। आप बस इंसान को इंसान के नाते अगर जानिए, उनके साथ अच्छे से बिहेव करिए, वो एक बहुत ही अ, लंबा मतलब चलता है फिर वो रिश्ता। ज़रूरी नहीं फ़ायदा नुकसान देखें उसमें।
बिल्कुल सही बताया आपने।
जी।
जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैंने यहाँ पे जैसे जब मैं बैंक में था तो बहुत काम करता था, मैंने कभी काम से कंप्रोमाइज़ नहीं किया।
जी।
काम के समय बहुत काम करता था, मस्ती के समय पूरी मस्ती भी करता था, लेकिन काम से कंप्रोमाइज़ नहीं किया।
अच्छा।
और मैं जब जो है यहाँ पे कुछ लोग सीनियर ऑफिसर्स होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पोजीशन पे नहीं होते हैं, उनको कोई नहीं पूछता, उनके पास कोई नहीं जाता, क्योंकि वो यूजफुल नहीं है, काम के लिए नहीं है।
जी। अच्छा। अरे! <laughs>
मैं उनसे रिलेशनशिप डेवलप करता था, उनसे दोस्ती करता था, पर्सनल रिलेशनशिप बनाता था उनसे।
अच्छा। जी।
और उसके बाद जो है जब वो अच्छी पोजीशन पे आते थे, नेचुरली वो हमको ही याद करेंगे।
याद करते थे, जी।
तो ऐसा होना चाहिए। अब जैसे मैं अपने ब्रांच मैनेजर्स को पढ़ा, क्लास लेता था उनको, तो मैं उनको बताता था कि लोग हमारे समय था टारगेट होता था डिपॉजिट का, कि आपको डिपॉजिट लेके आना है।
जी। जी। जी।
तो मैंने उनसे जब पढ़ाया क्लास में, तो मैंने उनसे कहा कि डिपॉजिट की बात नहीं करना।
अच्छा।
हाँ, और वो टारगेट होता था डिपॉजिट।
हाँ, ये बहुत ही काउंटर इंट्यूटिव है क्योंकि बैंक्स का आपको जी, बैंक का ये टारगेट होता है कि हम डिपॉज़िट्स लाएँ, लोन्स लाएँ, कस्टमर का ज हमारे साथ रिलेशनशिप बढ़ाएँ।
हाँ, आप भी बैंकर हैं जी। हाँ हाँ जी जी जी। तो मैं उनको मना करता था, अरे साहब आप क्या बोल रहे हैं, हमको तो टारगेट दिया।
जी।
हमने कहना यू कैन कोट मी कि अग्रवाल साहब ने मना किया है कि डिपॉजिट नहीं के लिए नहीं पूछना है, तो क्या करना सर, कैसे मिलेगा डिपॉजिट?
अच्छा। अच्छा।
हमने क्या, जिससे आपको एक्सपेक्ट करते हैं कि डिपॉजिट मिल जाएगा, उससे आप रिलेशनशिप डेवलप करिए।
जी। अच्छा।
रिलेशनशिप एक बार मान लीजिए मैंने आपसे रिलेशनशिप डेवलप करी, तो अगर आपको बैंक में कुछ अकाउंट खोलना है या कुछ डिपॉजिट करना है, तो आप कुछ चीज़ें हमको हमको ही दिमाग में, तो वो इम्पोर्टेंट है।
जी। सबसे पहले आपको ही याद करेंगे। जी, ट्रू।
आप रिलेशनशिप डेवलप करिए, automatically business will come to you और यू विल गेट द.
जी।
लोग कहते हैं कि पब्लिक रिलेशन से फ़ायदा नहीं, बहुत फ़ायदा होता है।
अच्छा।
अब मैं देखिए रिटायर हो गया हूँ, आज मैं 65 का हूँ, रिटायर हो गया हूँ, still I am very active.
जी।
लेकिन जो है मेरी जो रिलेशनशिप मैंने डेवलप की थी वो आज मेरे काम आ रही है।
अरे वाह!
लोग जानते हैं मेरे को कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ मैं खाली नहीं बैठता।
<chuckles> वेरी नाइस।
तो पब्लिक रिलेशंस में क्या होता है कि काम होने के बाद आपको भूलना नहीं चाहिए। अब जैसे आजकल की जनरेशन है, मैं बता रहा हूँ आपको कि वो नमस्ते भी नहीं करना चाहते, हाय हेलो हाय।
ओह!
अगर मैंने आपको नमस्ते की, मेरे फादर का कहना था कि अपने से बड़े की इज्जत करो, चाहे वो पियोन क्यों ना हो, चपरासी क्यों ना हो।
जी। जी।
तो अगर मैंने उसको नमस्ते की, मैंने उसको कुछ दिया नहीं, कुछ दिया क्या नमस्ते करने से?
जी।
नहीं दिया। उसके दिल में अपनी जगह बनाई, अब पाया मैंने कुछ।
जी।
तो आजकल की जन, अगर मैंने किसी के पैर छुए, बड़े से पैर छुए, आशीर्वाद तो मिला ना।
जी। जी, जी, बिल्कुल।
आशीर्वाद आजकल आराम से नहीं मिलता, ईजिली नहीं मिलता।
<laughs>
तो उसके लिए कुछ कुछ अपने जो संस्कार है, अपनी कुछ एक्टिविटीज़ हैं, उनको इस तरह से करना चाहिए कि लोगों को आशीर्वाद लेके, आज जो भी मैं कुछ हूँ अपने बड़ों के आशीर्वाद से हूँ मैं।
जी। और जिसे कहते हैं ना कि जो ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत चीज़ें होती हैं, जैसे वो अ, प्यार है, एक मुस्कुराहट है, जैसे आपने बोला नमस्ते है, आशीर्वाद है, ये सारी चीज़ें मुफ़्त की हैं, कोई पैसे नहीं देने होते इसके लिए। बट हम हमारी जो जनरेशन है, इस चीज़ की शायद अहमियत भूल चुकी है। तो अ, ये जो आपने बताया, इसका एक एग्ज़ाम्पल दीजिए हमें कि एक बहुत ही डिफ़िकल्ट से रिलेशनशिप को आपने कैसे अ, ईज़िली कन्वर्ट किया या अपनी तरफ या अपने दिल में जगह बनाई, उनके दिल में आपके लिए जगह बनाई। तो एक बहुत ही से एक एग्ज़ाम्पल दीजिए ताकि हमारी ऑडियंस उस चीज़ से रेज़ोनेट कर सके।
देखिए मैं आपको बता, मैं सेंट्रल बैंक में 84 में आया था, पहला दिन था, ऑफिस गया मैं।
जी। अच्छा। ओके।
मैं सोचा था कि मैं दो स्टेट का इंचार्ज हूँ पब्लिक रिलेशंस का, मैं थोड़ा सा अंदर से लग रहा था,
तने हुए थे। <laughs>
किसी को जानता नहीं था। ऑफिस में गया, उन्होंने मेरे को एक टेबल एक चेयर दे दी, बैठ गया वहाँ पे जाके।
जी।
वहाँ पे एक जोनल मैनेजर का जमादार खड़ा था।
अच्छा।
जमादार मतलब सबसे पियोन्स में सबसे सीनियर वही होता है।
ओके।
तो मैंने उसको बोला भाई हमको एक गिलास पानी दे दीजिए आप।
जी।
जैसे भाई टची हम टेलिंग you, आप जो है पसंद करेंगे, लोगों को इससे सीखने कुछ मिलेगा।
जी।
तो उसने पानी तो नहीं दिया, गुस्सा होना शुरू हो गया मेरे ऊपर कि आपकी हिम्मत कैसे हुई हमसे पानी मांगने की, जोनल मैनेजर भी हमसे पानी नहीं मांगता, आपकी हमसे हिम्मत कैसे हुई पानी मांगने, आपके बाप की उम्र का हूँ मैं, आप पानी मांग रहे हैं, मैं उसमें 25 साल का था, आप पानी मांग रहे हैं मेरे से।
अच्छा। गुस्सा होना शुरू हो गया। अरे! अच्छा। जी।
और बहुत उल्टा सीधा बोला, मैं आपको यहाँ बोल भी नहीं सकता।
अच्छा। <chuckles>
मैं चुप रहा, मेरा खून खोल रहा था क्योंकि मैं जवान था, खून खोल रहा था मेरा।
जी।
वो था मेरे ख्याल 50 साल का होगा, 50-55 साल का हो।
चुपचाप रहा मैं।
जी।
एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड को मिला करा कि मैं उसको कुछ बोलूँ, लेकिन मैं अपने को बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया।
ओके।
क्यों कंट्रोल किया? क्योंकि मैं उस दिन पहला दिन था और वो वहाँ पहले ही से काम कर रहा था।
अच्छा। जी।
जो लोकल स्टाफ मेंबर था वो उसको सपोर्ट करता, क्योंकि वो पहले से काम कर रहा और मेरे को सपोर्ट नहीं करता।
करेक्ट। पुराने थे ना वो।
और लोग मेरे लिए बोलते कि भाई पहले दिन से ही आके ये झगड़ा कर रहा है,
ओह!
कि आज पहला दिन है, आप आते ही ये झगड़ा शुरू कर दिया इसने।
जी।
मैंने उसको कंट्रोल किया, कुछ नहीं। मैं जाके अपनी गिलास पानी पिया, एक गिलास आके अपने टेबल पे रख लिया।
अच्छा।
दूसरे दिन मैं आया, दूसरे दिन आने के बाद मैंने जो है गया, पानी ला के अपनी गिलास टेबल पे रख लिया।
अच्छा।
जब आया मैं सुबह तो वो वहाँ पे गेट के पास खड़ा था।
अच्छा।
तो नाम नहीं बताऊँ तो अच्छा है या बता दूँ नाम, अंजया था नाम उसका।
ठीक है।
तो वहाँ पे गेट के पास खड़ा हुआ था, तो मैंने कहा अंजया गुड मॉर्निंग।
अच्छा।
मैं ऑफिसर था, he was peon only, फिर भी मैंने कहा Anjaya good morning.
ओके। अच्छा।
He did not reply, उन्होंने जवाब ही नहीं दिया, उसको इतना एटीट्यूड था।
ओह! <chuckles>
दूसरे दिन फिर मैं आया, मैंने कहा Anjaya good morning, good morning, very arrogant way good से मैं गुड मॉर्निंग, कोई बात नहीं।
अच्छा। <laughs> गुस्से में, हाँ।
मैं गया अपनी सीट पे। तीसरे दिन मैंने आया, हमने कहा Anjaya good morning, good morning Agarwal साहब।
अच्छा।
See the change, and it depends upon you.
change, हाँ। Ji.
Next day when I came there, before जब मैं पहले बोल पाता कि अंजया गुड मॉर्निंग, वो कहता है अग्रवाल साहब गुड मॉर्निंग, आप कैसे हैं?
अरे वाह!
मैंने कहा Anjaya I am fine, how are you.
How sweet. <chuckles>
और मेरे बिना पूछे वही अंजया जी जो मेरे को पहले दिन उल्टा सीधा बोला था, दो गिलास पानी रोज़ ला के रखने लगा विदाउट आस्किंग, बिना पूछे।
हुँ। How sweet.
फिर मैंने उसे पूछा थोड़ा सा, हमने कहा भाई आपके बच्चे कितने हैं? बोले ग्यारह बच्चे हैं।
हुँ।
हमने कहा एक बच्चा और कर लो आप, बारह बच्चे आपकी फ़ोटो भेज देंगे मैगजीन में। <laughs> तो क्या होता है, आपको क्या है कि पर्सनल इंटरेस्ट लेना पड़ता है, अपनी इमेज बनानी पड़ती है, उसके दिल में घुसना पड़ता है।
<laughs> जी। जी।
ये ये अदरवाइज होता था, झगड़ा होता था तो क्या हम रिलेशनशिप ख़त्म होता था।
ट्रू।
So you have to react as per the situation. आपको सिचुएशन देख के ही आपको रिएक्ट करना पड़ेगा, उसके साथ एडजस्ट करके कि भाई रिलेशनशिप भी ख़राब नहीं हो, इमेज भी ख़राब नहीं हो, नाम भी ख़राब नहीं हो, वो सब।
ट्रू। बट इसमें आपका एक बहुत ही अ, आपका इम्पोर्टेंट रोल ये था कि आप में वो ईगो नहीं आया कि मैं ऑफ़िसर हूँ अ, मतलब वो पियून है। आपने उनकी उम्र का लिहाज़ करके, उनकी बात उनको इज़्ज़त देते हुए, तभी I think आप उनके साथ जो बैरियर था वो ब्रेक कर पाए, जो कि एक ना केवल एक प्रोफ़ेशनल लेसन है बल्कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पर्सनल लेसन भी है कि हम किस तरह से अपने रिश्तों को अगर अ, कायम रखना चाहते हैं, अगर हम अपने रिश्तों को बहुत खूबसूरती से ग्रो करना चाहते हैं, तो ईगो, गुस्सा, अहंकार इसको बहुत अ, दबा के रखना होता है। एंड प्यार से वो बोलते हैं ना कि smile is the only curve that ev- sets everything straight. बस तो वही I think बहुत खूबसूरती वाला काम करता है।
नहीं देखिए, स्माइल तो ऐसी चीज़ है, आप स्माइल करेंगे तो आपका फिफ्टी परसेंट काम तो वैसे ही हो जाता है।
तो जी।
जी।
और ईगो और PR they can not go together, साथ साथ नहीं चल सकते।
Together, true,
अगर आपको सक्सेसफुल होना है, आपको ईगो एक तरफ को रखना पड़ेगा। आपको नाम होगा, खराब नाम होगा।
जी। जी। ओ।
जैसी पब्लिक रिलेशनशिप, जब good people also, bad people also, everybody has got PR.
ji.
सारे पीआर करते हैं, कोई अच्छा पीआर करता है, कोई बैड पीआर करता है।
जी।
किसी को लोग कहते हैं अरे यार बेकार आदमी है, इमेज उसकी भी है।
जी।
और कुछ लोग अच्छा काम करते हैं उसके लिए कहते हैं ये अच्छा आदमी है, इमेज उसकी भी है। तो ये आपको डिसाइड करना है कि भाई आप अपनी इमेज किस तरह की इमेज बनाना चाहते हैं। और अपने अगर आपने किसी को इज्जत दी, किसी को प्यार दिया, किसी को अच्छे से बात किया, तो आपने कुछ दिया नहीं उसको, उसके दिल में जगह बनाई, वो इम्पोर्टेंट है।
जी। कोई नुकसान नहीं है। जी। जी।
जी
आ, इसी बात पे हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर अजय अग्रवाल जी से, जो हमसे बात कर रहे हैं about tips on how to be successful in professional and personal life. कहीं मत जाइएगा, हम बस अभी वापस आते हैं Chameli पर। दूरदर्शन यादगिरी हिंदी प्रोग्राम Chameli में आप सबका स्वागत है। हम अभी बात कर रहे हैं Dr. Ajai Agarwal जी से, जो कि एक पीआर एक्सपर्ट है। अपनी सारी ज़िंदगी उन्होंने पीआर हमारी लाइफ में किस तरह का रोल प्ले करता है एक सक्सेसफुल इंसान बनने के लिए, उस पर उन्होंने रिसर्च करी है, डॉक्टरेट करी है और 35 इयर्स से वो अपने इस पीआर स्किल्स को अपनी लाइफ में अमल कर रहे हैं। आज वो हमसे बात कर रहे हैं about the importance and relevance of PR. So Ajay ji, हम बात कर रहे थे पीआर और आपके लाइफ के एक्सपीरियंसेस के बारे में। तो हमें ये बताइए कि पीआर एज अ टूल ज़रूरी नहीं है कि जैसे बैंक में पीआर हो वो कोई और ऑफिस में भी एप्लीकेबल हो। हर जगह हर इंसान पीआर अलग तरीके से करता है, हर ऑर्गेनाइजेशन में अलग है। तो ये हम कैसे समझें कि जिस जगह पे मैं हूँ उस जगह पे मैं पीआर कैसे करूँ? आप अपने आप को उस सिचुएशन में कैसे ढालोगे? इसका थोड़ा सा टिप्स हमारी ऑडियंस को आज दीजिए।
देखिए, पब्लिक रिलेशन सब करते हैं, मैंने आपको शुरू में बताया था।
जी। जी।
और पब्लिक रिलेशन एक ऐसी चीज़ है, it differs from person to person, organisation to organisation और प्लेस टू प्लेस।
ji.
अब जैसे आपके ऑर्गेनाइजेशन, आप कुछ आपका अप्रोच को दूसरा है तो आप दूसरा पीआर करेंगी।
अच्छा। जी।
मान लीजिए मैं सेंट्रल बैंक में था, सेंट्रल बैंक का पीआर दूसरा होगा, रेलवेज का पीआर दूसरा होगा, एयरलाइंस का पीआर दूसरा होगा, क्योंकि उनका फोकस दूसरा होता है।
जी। जी।
ऐसे ही क्या नाम जो है प्लेस टू प्लेस, हैदराबाद में पीआर दूसरा होगा, लंदन में पीआर दूसरा होगा, दिल्ली में पीआर डिफरेंट तरीका।
जी।
So it's different upon person to person, place to place and organisation to organisation.
ji.
अब मैं छोटी सी आपको एग्जाम्पल लेता हूँ। मैं जैसे आपने बताया ना कि आप कैसे इम्प्रेस करेंगे, तो सबसे पहली बात तो है आपकी ड्रेस।
जी। अच्छा।
फर्स्ट इंप्रेशन बोलते हैं ना, first impression is the last impression.
जी।
और चैरिटी बिगेंस एट होम।
जी।
आपकी जो है चैरिटी आपसे शुरुआत करती है, PR also starts from you.
ji. अच्छा।
See I can I have to suppose आपसे मैंने को बात करनी तो I have to start PR. I can not expect, जैसे मैं आपसे ये उम्मीद नहीं करूंगा कि मेरे को आप रिस्पेक्ट दें, मैं आपको रिस्पेक्ट दूंगा तो हमको प्यार मिले।
जी। जी।
तो dress, appearance, manners, actions, habits, ये सब आपके बारे में बताती हैं।
जी।
कोई ज़रूरी नहीं कि आप बात करके ही करें। Communication, how you communicate, how you convince yourself others, कैसे बात करना, कैसे उनको कन्विंस करना।
ji.
तो मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देता हूँ।
जी।
मैं यहाँ से बेंगलोर गया था, डायरेक्टर दूरदर्शन बेंगलोर से मिलने, और मैं बिल्कुल नया था और मैं उनको जानता नहीं था, वो मेरे को नहीं जानते थे, लेकिन बैंक के काम से मेरे को जाना था, मिलना था उनसे।
जी। जी। अच्छा। अच्छा।
मैं उनके ऑफिस में गया, उनके पीए से पूछा कि सर से मिलना है, मैंने अपना कार्ड दिया, तो बोले सर अभी नहीं है, आप बैठ जाइए, सब आते होंगे थोड़ी देर में।
जी। जी।
मैं वहाँ पे विजिटर्स गैलरी में बैठ गया, वहाँ पे पंद्रह बीस पच्चीस लोग बैठे हुए थे वहाँ पहले से मेरे से।
जी।
तो कुछ देर बाद एक साहब आए और उन्होंने जो लोग बैठे हुए थे उनके ऊपर एक नज़र डाली, अंदर चले गए।
जी।
मेरे को नहीं मालूम कौन है ये।
अच्छा।
अंदर जाने के बाद दो मिनट बाद उनका पीए आता है, पीए कहता है कि सर आपको बुला रहे हैं।
अच्छा।
हाँ, तो क्या था, क्यों बुलाया मेरे को? मैं वो मेरे को नहीं जानते, मैं उनको नहीं जानता था।
जी।
पच्चीस लोग मेरे से पहले बैठे थे, लेकिन मेरे को क्यों बुलाया? इसलिए बुलाया कि मैं वेल ड्रेस्ड था, सूट में था, टाई में था, प्रॉपर शूज़ थे, कॉम था, सब कुछ।
जी।
I was looking like a gentleman.
जी।
बाकी लोग इतना परफेक्ट नहीं हो सकता है, कुछ नहीं हो, लेकिन वो उन्होंने जो है इस
उनका इम्प्रेशन आपका पहला ऐसा था।
first impression is the last impression.
ji.
तो आप कहीं भी आप जाइए, आपकी ड्रेस, आपका प्रेजेंटेशन, ये बहुत मायने रखता है और इसी से आपका फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट काम यही हो जाता है।
जी।
उसके बाद स्माइल आपकी, अगर आपने किसी से प्यार से बात कर लिया, हंस के बात किया, तो आप सक्सेसफुल होंगे, आपका काम वैसे से और पंद्रह परसेंट हो जाएगा।
जी। जी। पर ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आपने कही है कि जिस तरह से आप अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, आपका जो एक विजुअल अपीयरेंस होता है, वो बोलते हैं ना कि फर्स्ट तीस सेकंड में आप जो इम्प्रेशन बना लेते हैं वही ज़्यादा कर ज़िंदगी में आपका वही इम्प्रेशन रहता है, लाइफ लॉन्ग वो चीज़ you know sustain होती है।
जी हाँ, जी।
तो अपने आप को प्रेजेंट करना वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। एक एक नॉन वर्बल पीआर जिसको बोलते हैं, वो भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पीआर। सिर्फ बात करना नहीं होता, अपनी बात को प्रेजेंट करना नहीं, बट ओवरऑल आपकी जो पर्सनालिटी होती है, I think ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है। आपने बहुत ही अच्छा टिप दिया है हमारी ऑडियंस के लिए। तो हमें ये भी बताइए कि आपने अपनी ये जो ज़िंदगी की एक्सपीरियंसेस हैं, उसे उसका एक सारांश आपने अपनी बुक में दिया है। आपने एक बुक लिखी है एंड काफ़ी I think industry में सराहना मिली है आपको उस बुक के लिए, क्योंकि आप इंडस्ट्री में जिस तरह एक जानी मानी हस्ती है, आप काफ़ी लेक्चर्स देते हैं, आप काफ़ी इंडस्ट्री के बड़े बड़े लोगों से मिलते हैं, उन्हें लेक्चर्स देते हैं, जैसे आईएएस ऑफिसर्स वगैरह।
जी। जी हाँ,
तो आपका ये जो जर्नी है ट्रेनिंग में, लोगों को ये चीज़ सिखाने में, पीआर आप करते हैं ठीक है, बट आप कम्युनिटी को वापस भी देते हैं, आप सिखाते हैं, आप लोगों से बात करते हैं, तो ये आपकी जर्नी किस तरह से स्टार्ट हुई?
जैसे आपने शुरुआत में कहा कि कम्युनिकेशन जो है वर्बल नॉन वर्बल भी होता है, और कम्युनिकेशन जो है हमारी पब्लिक के साथ तो होता ही होता है।
जी।
पब्लिक भी दो तरीके की होती है, internal public and external public.
अच्छा।
इंटरनल पब्लिक भी उस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक्सटर्नल पब्लिक से, क्योंकि अगर इंटरनल पब्लिक खुश नहीं है तो हमारे जो बैंक के जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जो एम है वो अचीव नहीं हो सकता।
जी।
तो पहले हमको जो है इंटरनल पब्लिक को खुश रखना पड़ेगा, बाद में एक्सटर्नल पब्लिक को भी करना पड़ेगा।
ट्रू।
और जैसे नॉन वर्बल वाला बताया, नॉन वर्बल में पब्लिक रिलेशन होता है, आप कम्युनिकेशन करते हैं, आप मुंह पे ऐसा मुंह लटकाए बैठे हुए हैं, that shows something else.
जी।
आप गुस्से में बैठे हुए हैं, तन के बैठे हुए हैं, that shows your in anger.
जी। जी।
तो हर तरीके का कम्युनिकेशन, शाउट कर रहे हैं या कैसे आवाज़ बिना बोले भी होता है।
जी। बॉडी language.
आप the way you look, the way you present yourself, body language से आपको पता चल जाता है कि आज साहब का मूड अच्छा है, ख़राब है, कैसा है।
ji. जी। जी।
और दूसरी बात आपने बताया कि आप कैसे अपने को प्रेजेंट करेंगे।
जी।
किताब के बारे में मैं आपको बताऊंगा।
जी।
एक एग्जाम्पल मैं शेयर करना चाहूँगा कि मैं जब शुरू शुरू में ज्वाइन किया था बैंक, तो एक कलकत्ता में एक नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, उसका मैं मेंबर था, तो यहाँ से गया था, करीब 500 डेलीगेट आए थे।
अच्छा। अच्छा।
तीन दिन की कॉन्फ्रेंस थी, तीन दिन की कॉन्फ्रेंस थी और 500 लोग थे।
ओके।
अब तीन दिन में मेरी इच्छा थी, मेरा मैंने बताया ना आपको, मैं I want to make my presence felt by others, कि मैं मेरे बारे में लोग जाने।
जी।
अब पाँच तीन दिन में 500 आदमी से मिल नहीं सकते आप।
जी। जी।
तो मैंने क्या, कोई मेरे पास चांस नहीं था कि मैं स्टेज पे जाऊं, कोई ऐसा चांस नहीं था कि मैं जाके सबके सामने एक साथ सबसे करूं, और तीन दिन में सबसे मिल नहीं सकता।
हुँ।
तो मैंने क्या करा कि वहाँ पे लंच से पहले दो सेशन होते थे, लंच के बाद दो सेशन होते थे, उसके बाद उसमें जो है क्वेश्चन आंसर सेशन होता था।
जी। अच्छा।
हर सेशन के बाद क्वेश्चन आंसर सेशन होता। तो पहला सेशन हुआ, ख़त्म होने के बाद उन्होंने पूछा किसी को कोई सवाल पूछना, मैंने हाथ उठाया ऊपर, I want to ask a question.
अच्छा।
मैं खड़ा हुआ, मैंने कहा I am Ajai Kumar Agrawal, public relations officer, Central Bank of India, Hyderabad.
Okay.
मैंने सवाल पूछा, दस पाँच लोगों ने मेरे को देखा होगा, नेचुरली जो क्वेश्चन पूछता है तो लोग देखते हैं, कोई बात नहीं, क्वेश्चन पूछा, जवाब दे दिया।
देखते हैं, हाँ।
नेक्स्ट सेशन के बाद फिर क्वेश्चन आंसर सेशन हुआ, उन्होंने पूछा, हमने हाथ उठाया, तो मैंने कहा I am Ajay Kumar Agarwal, public relations officer, Central Bank of India, Hyderabad.
Okay.
ऐसे सारे सेशन में दो दूसरे शाम को सेशन में भी मैंने पूरा कहा, मैंने खाली अजय कुमार नहीं कहा या खाली क्वेश्चन नहीं पूछा।
अच्छा।
मैं लोगों को बताना चाहता था कि अजय कुमार अग्रवाल कौन है, कहाँ से आए हैं और क्या है।
कौन है? अच्छा। <laughs>
तो मैंने सारे सेशन में, दूसरे दिन भी मैंने सेशन में, फर्स्ट सेशन में, सेकंड सेशन में क्वेश्चन पूछे जब और पूरा नाम बताया।
जी।
थर्ड सेशन में जैसे मैं सवाल पूछने खड़ा हुआ, मैंने कहा I am Ajai Kumar Agrawal.
हुँ।
पूरी ऑडियंस कहने लगी कि I am public relations officer Central Bank of India Hyderabad.
ऑडियंस <laughs>
तो मेरा पर्पज क्या था? आई जाने।
कि 500 लोग आपको जाने।
So my I got my purpose serve, और कोई चारा नहीं था।
जी।
This is the only.
But this is a very smart move. मतलब 500 लोग, जैसे आपने बहुत सही कहा, आप सबसे मिल नहीं सकते थे जाकर उन तीन दिनों में, बट यहाँ पर आपने ऐसा कुछ किया कि सब आपको जानने लगे। इससे मुझे लगता है कि दो लर्निंग्स है आज हमारी ऑडियंस ये देख रही है। बहुत ही मज़ेदार एग्जाम्पल था ये, बट इससे ना बहुत अगर आप गहराई से सुनेंगे तो इसकी दो लर्निंग्स हैं। एक तो ये कि डरना नहीं चाहिए। अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं और अगर आपको लगता है आप सही हैं, तो जैसे वो बिना डरे निडर होकर आपने खड़े होकर हर सेशन में क्वेश्चन पूछा, डरना नहीं चाहिए, शर्माना नहीं चाहिए, सकुचाना नहीं चाहिए। तो करेक्ट, बट इस शर्मा शर्मी में शायद हम आगे नहीं बढ़ पाते।
भाई ज़्यादा ज़्यादा हंस देंगे भाई कि उसको पूछना नहीं आता है, नहीं बढ़ पाएंगे। जी
तो ये भी एक पीआर का बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है कि बिना निडर हुए आप अपना पॉइंट बताइए, सामने वाला या तो मना कर देगा या हंसेगा या उसको ब्रश ऑफ कर देगा, बट एटलीस्ट आपकी बात सुन लेगा एक बार के लिए।
जी सुन लेगा जी।
तो डरना नहीं चाहिए। और दूसरा ये कि आपके आसपास जो हो रहा है, आपके आसपास जो 500 लोग हैं, आपके जो स्पीकर थे स्टेज पे, आपको उनकी बात बहुत ध्यान से सुननी चाहिए।
जी हाँ।
अगर आप पीआर का जितना महत्व है बोलने में, उतना ही एक इम्पॉर्टेंट महत्व है सुनने में।
जी।
अगर आप सुन नहीं सकते तो आप अच्छा बोल भी नहीं सकते। तो ये मुझे लगता है कि आपकी इस इंसिडेंट से ये दो लर्निंग्स हमने ली है एज ऑडियंस। सो ऐसी और कोई इंटरेस्टिंग कहानी, ऐसी कोई इंटरेस्टिंग इंसिडेंट जहाँ से हम कुछ सीख सके?
कहानियाँ तो बहुत हैं, इंटरेस्टिंग कहानियाँ भी हैं बहुत सारी जगह।
जी।
मैं जैसे बॉम्बे में गया था, पोस्टिंग हुई थी मेरी बॉम्बे में, तो बॉम्बे में भी मैं मैंने रिलेशनशिप ऐसे डेवलप किए थे कि लोग मेरे को जानते थे।
जी।
मैं 2011-12 में बॉम्बे में था।
अच्छा।
लोग क्या करते हैं, जैसे कोई मिलने आया आपसे तो आधा आधा घंटा एक घंटा बैठा देते, वेट करने के लिए बोल देते हैं, जबकि वो फ्री होते हैं।
अच्छा। ओह!
कुछ लोगों की नेचर होती है, वो एटीट्यूड होता है, ईगो समझ लीजिए, अपना इंपॉर्टेंस क्रिएट करने के लिए।
इम्पोर्टेंस क्रिएट करने के। जी।
मैं तो सिर्फ पहली बार गया था बॉम्बे और I was heading entire country for public relations corporate communications department.
जी।
तो मैंने जाते ही क्या नाम जो है, मैंने मेरी अप्रोच दूसरी है।
अच्छा।
किसी को कभी कभी लोग बिना अपॉइंटमेंट के आ जाते थे तो मैं उनको जो है बात करके बुला के बात कर लेता था।
अच्छा।
और मीडिया वाले भी आते थे, होटल्स वगैरह इंडस्ट्री के लोग भी आते थे, बहुत सारे लोग आते थे। मैं किसी को वेट नहीं करने देता। अब कोई बैठा हुआ है तो मजबूरी है, अदरवाइज अननेसेसरी मैं उनको वेट नहीं करता।
जी।
आप विश्वास नहीं करेंगी, आज पूरे ग्यारह साल हो गए हैदराबाद बॉम्बे छोड़े हुए, अभी भी लोग मेरे बारे में वहाँ पे डिस्कशन आता है तो मेरे बारे में कहते हैं, हाँ भाई एक आदमी था अजय अग्रवाल, बहुत अच्छा आदमी था, कभी भी उन्होंने वेट नहीं कराया।
जी। How sweet.
That that is that makes a difference. How you leave your mark on the minds of others.
Ji, जी।
एक एग्जाम्पल और देता हूँ मैं आपको।
जी।
मेरे जोनल, मेरे चेयरमैन साहब ने, मेरे होटल वाले मेरे पीछे पड़े रहते, आप लंच पे या डिनर पे आइए।
ओके।
मैं ना नहीं करता था, लेकिन जाता नहीं था, जाता नहीं था, क्योंकि सी अपना सेल्फ उसमें ना, I don't want anybody से अरे खाना फ्री में खाना खाने आ गया।
अच्छा। ओह!
तो बहुत लोग बा-, बार बोलते थे। एक बार क्या हुआ, मेरे चेयरमैन को कुछ काम था, उन्होंने किसी को इनवाइट किया था, चेयरमैन यूनियन बैंक डिनर पे।
जी। जी।
तो मेरे से बोला, उन्होंने कहा कि भाई आप जाके ज़रा उसको सेट करके आ जाइए। तो मैं गया वहाँ पे, उन्होंने मेरे को ज़बरदस्ती एक बजे के टाइम था, लंच का टाइम था, ज़बरदस्ती पकड़ के बैठा लिया कि आज तो पकड़ गए आप, आप तो बिना लंच करे नहीं जाएंगे।
जी। अच्छा।
तो वो that importance you have to create, image आपको अपनी क्रिएट करनी पड़ेगी।
<laughs> जी, जी।
शाम को जब आ-, वो आए यूनियन बैंक के चेयरमैन, तो हम उनको नीचे रिसीव करके ऊपर लेके गए। तो हमारे चेयरमैन से क्या बोलते हैं, Mister Tanksale, I am envy of you that you have got a this Ajay Agarwal as a P R O, I don't have.
Oh how sweet.
तो that was a achievement for me कि हैप्पी, क्या फीलिंग सो हैप्पी that दूसरे बैंक का चेयरमैन मेरे चेयरमैन से कह रहा है कि भाई तो I am lucky, you are lucky, तो आप अजय अग्रवाल आपके साथ है।
<chuckles> जी। So proud. Wow!
मैंने, मैं थर्टी फोर ईयर सर्विस की थी बैंक में।
जी।
पीआर का तो मैं एक्सपीरियंस मेरा फोर्टी सेवन ईयर्स का एक्सपीरियंस है, हाँ।
अच्छा।
और थर्टी फोर ईयर सर्विस की थी, थर्टी फोर ईयर्स में thirty two and half years I was in same office Hyderabad में।
ओह!
मैंने ज़्यादा प्रमोशंस नहीं लिए।
जी।
जब मैं बॉम्बे था, फैमिली इधर ही थी, तो मैंने चेयरमैन से कहा सर मेरे को हैदराबाद जाना है।
जी। जी।
तो उन्होंने कहा नहीं तुम मत जाओ, को छोड़ना नहीं चाहता था।
जी। <chuckles>
तो उन्होंने कहा तुम रुक जाओ, अभी ऐसा है। तो बोले अच्छा तीन महीने रुक जाओ, मैं तेरे को प्रमोशन करके पूरे इंचार्ज बना के भेजता हूँ हैदराबाद जोन का।
अच्छा।
तो मेरे को कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स थी इसलिए मैं आया। तो उन्होंने कहा, कोई चेयरमैन नहीं बोला कि मैं तुमको प्रमोट करके भेजता हूँ।
जी।
ये रिलेशनशिप के ऊपर डेवलप करता है कि मैंने जो काम उनको किया, कभी मैंने किसी को कभी कुछ मौका नहीं दिया रिमाइंड करने का, शिकायत का या रिमाइंड करने का।
शिकायत करना।
ये काम बोल दिया तो फिनिश ही होके जाऊंगा।
अच्छा।
लोग क्या करते हैं, हर दो मिनट बाद जाके साहब मैंने इतना कर दिया, मैंने इतना कर दिया, वो, वो नहीं। काम फिनिश होने के बाद मैं जाके बताना सर काम हो गया।
बट ये भी एक भरोसे की बात होती है। उनको पता है कि जब उन्होंने आपको कोई काम दिया है, आप उसे पूरा करके ही जाएँगे। ये आपने ऐसा एक इम्प्रेशन क्रिएट किया है। इसमें अ, हमें ये इम ये मेहनत करनी होती है। जैसे आपने शुरू में कहा था कि मैं वेट नहीं करूँगा कि सामने वाला आके मुझसे बात करे अगर मुझे पीआर करना है, मैं खुद जाके उससे बात करूँगा।
जी
सिमिलरली जैसे यहाँ पे आप अपने अ, सुपीरियर्स को, अपने बड़ों को ये अगर बताना चाहते हैं कि हाँ, मैं कैपेबल हूँ, मैं काम कर सकता हूँ, तो ये मेहनत, ये इनिशिएटिव आपको खुद लेनी पड़ेगी। एंड आपने जैसे बताया कि आप वेट नहीं कराते थे लोगों को, ये उनको इज़्ज़त देने वाली बात है, उनके समय की वैल्यू करने वाली बात है ये, जो कि बहुत मायने रखता है।
बिल्कुल सही जी।
आज भी अगर हम किसी के पास जाते हैं मिलने, वेट तो कर ही लेंगे क्योंकि गए हैं भाई मिलने, पर अगर वो इमीडिएटली हमें बुला ले तो हमें भी अच्छा लगता है कि भाई उसने हमें you know ध्यान दिया, हमें इमीडिएटली बुला लिया मिलने के लिए।
जी।
ये बहुत ही छोटी-छोटी जो लेसन्स आप दे रहे हैं, ये ना केवल हमारी प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए बट एज अ अच्छा इंसान बनने के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है।
पर अब किसी आदमी को अपने को अंडरस्टिमेट नहीं करना चाहिए, उसी के साथ साथ ओवर एस्टिमेट भी नहीं करना चाहिए।
जी। जी।
पीआर का जॉब जो है बहुत चैलेंजिंग जॉब है, ये हर के बस का नहीं होता है।
जी।
इसके लिए एक फ्लेयर होना चाहिए, एक पैशन होना चाहिए।
जी।
अब मैं बताता हूँ कि कोई भी चीज़ होती थी तो पीआर के पास जो आती थी, जब वो लोग नहीं कर पाते थे तो आती थी, जब वो फेल हो जाते हैं तो आती है पीआर के बाद, और that becomes more challenging.
अच्छा। जी।
तो एक बार क्या हुआ, हमारे नए चेयरमैन आए थे, तो वो लोग क्या नाम, चीफ मिनिस्टर से अपॉइंटमेंट चाहिए था, नहीं मिल पाया।
जी।
उन्होंने मेरे को बुलाया, बोले अजय मेरे को चीफ मिनिस्टर से अपॉइंटमेंट चाहिए बॉम्बे में।
जी। जी।
मैं I must thank God, मेरे साथ मेरे बड़ों का आशीर्वाद मेरे साथ हमेशा साथ, साथ आ जाता है, जबकि मैं बॉम्बे में नया था।
जी। अच्छा।
मैंने मैनेज करके चीफ मिनिस्टर के साथ चाय पे उनके घर पे अपने चेयरमैन साहब का और दोनों ईडी साहब का अरेंज किया मीटिंग।
अच्छा।
हाँ, सो वो आपको अंदर से हैप्पीनेस देता है, दे वर वेरी हैप्पी कि भाई देखो उसको बोला, इसने फटाफट काम करा दिया।
जी। काम कर दिया।
तो आपको जो है चैलेंज जो है स्वीकार करने की हिम्मत भी होनी चाहिए और चैलेंज को एक्सेप्ट करके उसको इम्प्लीमेंट करने की भी हिम्मत होनी चाहिए।
जी, जी।
जी
आप कैसे मैनेज करोगे? मतलब आप अपने आप को कैसे अ, सेल करोगे? आप अपने आप को किस तरह से प्रेज़ेंट करोगे अगर आपको पीआर बढ़ाना है, अगर आपको लोगों से डील करना है, तो किस तरह के आप अ, मतलब अपने आप को सेल करेंगे? ये इसका
भाई मैं आपको बताया, जैसे सेल कर, सेल करने के लिए आपको पहले तो आपको आपका presentation, that is more most important, how you talk, how you behave, your क्या नाम, how you see your command on the subject is also very important.
ji. ji. जी।
अगर मेरे को आपको इम्प्रेस करना है तो मैं, अगर मेरे को सब्जेक्ट नॉलेज नहीं होती तो मैं कलकत्ता कॉन्फ्रेंस में क्वेश्चंस नहीं पूछ पाता था।
नहीं पूछ पाते, ट्रू।
तो उसके लिए आपको क्या प्रिपेयर करना पड़ेगा, किसी से भी मिलने जाना। ऐसा नहीं है कि पीआर आदमी हर चीज़ में परफेक्ट होता है।
जी।
तो अगर आप किसी से मिलने जा रहे हैं, किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट से पर्टिकुलर काम के लिए जा रहे हैं, तो उसके बारे में आपको जो है मालूम होना चाहिए, थोड़ी सी नॉलेज हो, पहले से प्रिपेयर होके जाना चाहिए।
पहले से प्रिपेयर करना चाहिए। जी।
उससे आप अगर जाते हैं, उससे रेस्पेक्ट से बात करते हैं, उनको इज्जत देते हैं उनसे। अच्छा, पीआर एक दिन का नहीं होता है।
जी।
वैसे मैंने बताया था शुरू में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि भाई काम हुआ भूल गए।
जी।
पीआर एक ऐसी चीज़ है जिससे कंटिन्यूस प्रोसेस, डेफिनेशन कोई एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं है।
ट्रू। जी।
अब जैसे पीआर है, आपके मैं बताता हूँ, एक एग्जाम्पल लेता हूँ। मैं आपके पास आया और मैं कहूँ आपसे कि मैं बहुत हैंडसम हूँ, स्मार्ट हूँ, है ना, तो that is not PR, that is advertising.
जी।
मैं आपको अपने को आपको एडवर्टाइज कर रहा हूँ। If आई, मैं किसी को भेजता हूँ आपके पास कि he is handsome and smart, That is again not PR, that is sales promotion.
okay. Oh,
और if you come to me, आप मेरे पास आती हैं और मेरे से कहती हैं भाई I have heard about you, you are handsome and smart, that is public relation.
that is PR.
मैं I have created my image to that level that आप मेरे पास खुद चल के आ रही हैं, तो दिस पीआर। ऐसे ही किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में आपको जो है इमेज आपकी बनानी पड़ेगी, मेंटेन करना पड़ेगा।
True,
And every organisation, every person, हर आदमी को you have to keep a pace with the change. समय के साथ हमको आपको बदलना पड़ेगा।
बदलना।
We can not go linger on old things पे।
जी।
कोई भी चेंजेज आते हैं, कोई भी डेवलपमेंट्स आते हैं, कोई भी इनोवेशंस आते हैं, वी हैव टू अबाउट अब अडॉप्ट।
जी।
कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, इमेज आपकी जब भी रहेगी, आपकी जो आप इमेज को जो will keep a pace with the change.
पर इस पे आपने बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट मुद्दा रेस किया है कि हमें समय के साथ साथ बदलना चाहिए। आई थिंक पीआर भी एक ऐसा फील्ड है, ऐसी एक कला है जो मतलब चेंज हो रही है, बिकॉज पहले जैसे होता था कि न्यूज़पेपर्स, रेडियो, दूरदर्शन यही माध्यम थे कि हम आम जनता तक पहुंच पाएँ, अपनी बात उन तक पहुंच पाए, या फिर उस टाइम पर मिलना जुलना भी बहुत होता था।
जी हाँ।
बट आज की डेट में आ, सारी दुनिया हमारी छोटी सी सीमित होकर रह गई है स्मार्टफोन्स में।
जी।
जो हमारी सोशल मीडिया है, जो हमारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, हमारी जो डिजिटल मीडिया जिसको आज बोलते हैं, वो बहुत ज़्यादा आज प्रोमिनेंट हो चुकी है आज की जनरेशन में, आज की यूथ में। तो इस आ, इस मुकाम पर, इस स्टेज पर पीआर का क्या रोल है? किस तरह से पीआर ने भी अपने आप को ढाला है समय की इस डायनामिज्म में अपने आप को?
देखिए, मैं बताया ना आपको कि we have to adjust and keep the pace with the change.
जी।
जैसे जैसे इनोवेशंस आ जाए, मैं मैं आजकल के मीडिया को तो मैं ये कहूँगा कि पर्सनल कनेक्ट जो था वो ख़त्म हो गया, बहुत कम हो गया है।
जी।
पहले हम आपके पास आते थे, आपसे बात करते थे, आपके साथ आकर चाय पीते थे, हेलो हाय करते थे, मिलते थे, एक दूसरे के बारे में पूछते थे।
जी।
अब वो ना मेरे पास टाइम है ना आपके पास टाइम है, आप भी बिजी है, हर आदमी बिजी है।
जी।
तो एक सोशल मीडिया जब से आया है, आदमी सोशल मीडिया में अपने मोबाइल पे ही बिजी है, लेकिन उसमें भी आप जो है बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं।
जी। जी।
अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ। जैसे मान लीजिए आज के न्यूज़पेपर में
हम्म।
किसी बड़े आदमी का फ़ोटो आया है, उसको मैं जानता हूँ, या आपका फ़ोटो आया आपको मैं जानता हूँ, I will click that photo and send it to you कि भाई आपका पेपर में आया फ़ोटो है।
जी। अच्छा।
तो उससे क्या होता है कि आदमी समझता है कि देखो इसको कंसर्न है, ये कंसर्न फॉर मी, मैं इसको फ़ोटो क्लिक करके भेज देता हूँ।
अच्छा।
तो that also makes a difference.
जी।
सोशल मीडिया अभी क्या है कि किसी भी चीज़ को, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, पर्सनालिटी को डेवलप करने के लिए social media is playing vital role and we have to adapt, there is no other go.
True. But social media का जैसे आप बोल रहे हो, प्रोज एंड कॉन्स दोनों हैं, फ़ायदा भी है नुकसान भी है। फ़ायदा ये है कि आज हमारे पास सोशल मीडिया इतना पावरफुल है कि देश के विदेश के हर छोटे से गांव में, गली नुक्कड़ में आज हम सोशल मीडिया के थ्रू, रील्स के थ्रू, छोटे-छोटे वीडियोस के थ्रू अपने ये जो मैसेज है पीआर की, आज ये जो छोटी-छोटी टिप्स आपने हमें दी हैं, वो हम इतनी बड़ी ऑडियंस तक ये पहुंचा सकते हैं आज कि आपको सुनकर, अ, जो पहले हज़ारों का, आज लाखों करोड़ों लोगों का फ़ायदा हो सके।
जी।
बट उसका नुकसान, जैसे आपने ये भी बोला कि सोशल मीडिया पे मेरे भले ही पचास हज़ार दोस्त होंगे, बट रियलिटी में मेरे पास शायद एक या दो असली दोस्त होंगे। तो हम आइसोलेट भी हो रहे हैं, बट अपनी जीवन की जो, अ, समय है, अपनी जो धारणा है, वो उस छोटे से स्मार्टफोन तक सीमित करते जा रहे हैं।
बिल्कुल सही है जी।
तो
जी नहीं, इसमें जैसे ये आपने कहा pros and cons,
ji.
pros and cons तो हर चीज़ में रहते हैं, इसमें भी हैं। सोशल मीडिया में जैसे आप जो है आपने कोई चीज़ पोस्ट कर दी, आपके हाथ से निकल गई, आप, आप क्या इम्प्रेशन देती हैं लोगों को, क्या उस पर रिएक्शन होता है, not that is not in your hand.
जी। ट्रू। जी।
अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। एक आपको मालूम होगा बॉम्बे में, बॉम्बे हाई में एक सम्राट करके ड्रिलिंग रिग था, प-, पहले की बात है, उसमें एक आग लगी थी।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, और सोशल मीडिया में जो है आग, उसका चेयरमैन जो है हेलीकॉप्टर से उस रिग पर गया, वहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पे गया, और जब तक सारे एम्प्लॉयज नहीं निकल गए, वो he thought I will be the last person to work.
हम्म। ओह।
तो मतलब सोशल मीडिया में ये personal relationship is very important.
Ji.
You have to take care of your employee, your friend, your colleague, your junior to you.
जी।
और उन्होंने वो इसमें सोशल मीडिया में क्या पहले जो होता था कि you have to tell truth, आप जो है you can not befool other for a long time, आप एक्सपोज हो जाएंगे।
जी। True.
अब जैसे मान लीजिए कोई भी चीज़ है, अगर आपको सक्सेसफुल होना है, मीडिया वाले कहीं ना कहीं से निकाल लेंगे।
जी।
अगर उन्होंने, आपने उनको सही बात बताई, देखिए हर जगह प्रॉब्लम आती है, मिस हैपनिंग्स होती हैं, प्रॉब्लम्स होती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, उसको छुपाइए मत आप।
जी। जी। ऑनेस्टी मतलब सच बोलिए।
ऑनेस्टी, सच बोल दिए।
हाँ।
सच बोलने से आपकी जो इम-, क्या होता है, मैनेजमेंट वाले नहीं चाहते हैं कि सच बोला जाए, वो छुपाना चाहते हैं।
अच्छा।
लेकिन पीआर का जॉब होता है कि उनको कन्विंस करके उनको सच बताइए, सच बता के they will try to help you और सपोर्ट you.
जी।
अब सोशल मीडिया में कोई भी चीज़ आपने ट्विटर पे पोस्ट कर दी या फेसबुक पे पोस्ट कर दी, इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर दी, पोस्ट हो गई, लाखों लोगों ने देख ली, आपके हाथ में कुछ भी नहीं बचा।
जी। जी। एंड ये जो सच आप बोलते हैं मुसीबत में या अगर कोई गलत गलती हो जाती है, अगर उसमें सच्चाई अगर हम बोलें तो देखने वाले को ये भी लगता है कि भाई वो भी तो इंसान है, शायद उनकी ज़िंदगी में भी वो ऐसी किसी जद्दोजहद जूझ रहे होंगे।
जी।
तो ये उन्हें बहुत ह्यूमनाइज कर देता है, बहुत इंसान बना देता है एंड उस चीज़ से फिर कनेक्ट करने में I think और भी ज़्यादा आसानी होती है। अजय जी, अब हम बात करेंगे आपकी किताब के बारे में। आप हमें अपनी एज अ राइटर आपकी क्या जर्नी रही है ये किताब लिखने में, आपने क्या-क्या इसका इसमें लिखा है, हमारी ऑडियंस को बताइए।
मई में मैंने इसको रिलीज़ किया था और ये इसमें मेरे अपना 47 इयर्स का एक्सपीरियंस पूरा इसमें है।
अच्छा, अरे वाह।
और ये public relations a tool for success, how to be successful by using public relations in day to day life.
ji. Ji.
Everyone भी हम लोग जो है पब्लिकेशन को यूज करते हैं each and every step of our life.
जी।
अब आप बैठे हैं, अगर हम आपके पास बैठे तो हम आपके लात टांग मार सकते हैं? नहीं, क्यों नहीं मारते, है ना?
नहीं।
ऑफिस में जो है बैठते हैं तो हर जगह हर स्टेप पे आप रोड पे चलते हैं, उल्टा सीधा तो नहीं चलते, इधर टांग फेंटेगी उधर।
जी।
तो आपको जो है पब्लिक रिलेशंस हर स्टेप पे आप करते हैं, लेकिन उसको इम्पोर्टेंस दीजिए आप।
जी।
मैंने इस किताब में ये बताया है, पूरा फोर्टी, फोर्टी सेवन ईयर्स का एक्सपीरियंस इसमें पूरा दिया है कि how to be successful.
अरे! Okay.
Generally हम लोग क्या सक्सेस के पीछे भागते हैं, हर आदमी सक्सेसफुल होना चाहता है।
जी।
कि मेरा एक इंटरव्यू हुआ था, बॉम्बे से मैगजीन निकलती है, इंडियन इकोनॉमी एंड मार्केट करके, नेशनल बिजनेस मैगजीन है, तो उसमें उन्होंने इंटरव्यू लिया था, तो मैंने कहा था, कैप्शन भी उन्होंने दे दिया वो, I don't want to die unheard.
जी। जी। ओह!
मैं देश के लिए, समाज के लिए, अपने प्रोफेशन के लिए, अपने साथियों के लिए कुछ करके जाना चाहता हूँ।
जी।
पेट तो देखिए कुत्ता भी भर लेता है, सड़क पे चलता कुत्ता भी पेट भर लेता है।
जी। जी।
You should be something different from others, कि लोग पहचाने आपको, आए खाया पिया चले गए, ऐसा नहीं।
जी।
आप जब ये ज़िंदगी या संसार छोड़ के जाते हैं, आपके जाने के बाद लोग आपको याद करें कि हाँ भाई आप अजय अग्रवाल नाम का कोई आदमी था या जो भी है, कि भाई एक आदमी था, हाँ अच्छा था या बुरा था।
जी। मतलब यहाँ पर आने का आप एक पर्पस अपनी ज़िंदगी का डिफाइन करना चाहते हैं कि मैं आया हूँ और कुछ तो देकर जाऊँगा, दुनिया में अपनी एक छाप छोड़ के जाऊँगा, एक मार्क छोड़ के जाऊँगा।
जी हाँ। जी।
एंड ये तभी हो सकता है जब हम हर इंसान के साथ कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से जुड़े, उनकी ज़िंदगी को छुए और उनके दिल में अपनी एक जगह बनाए। तो हाँ।
दिल में जगह जो आपने बताया ना, सब मोस्ट इम्पॉर्टेंट है।
जी।
अगर आपने किसी के दिल में जगह बना ली, आप कभी उससे अलग ही नहीं हो सकते।
जी।
रिलेशनशिप क्या होता है? Building relationship is very easy,
Maintaining them.
Maintaining is very important.
जी।
आपको उसको मेंटेन करना पड़ेगा। लोग क्या करते हैं, मेंटेन नहीं करते, काम हो गया ठीक है जाने दो, वो गलत है।
जी। ट्रू।
मेन जब आपने मेंटेन किया, आज मेरे, मैं बता रहा हूँ आपको, जब मैं बता कि जब मैं हैदराबाद आया था एक आदमी को नहीं जानता था।
जी।
आप आज कम से कम छः से सात लाख आदमी मेरे को पर्सनली बाई नेम जानता है। मैं क्या हूँ, मैं एक सेंट्रल बैंक में खाली एक एजीएम था, लेकिन मैं कभी भी खाली नहीं बैठता, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करता रहता हूँ।
अरे वाह! जी। ये अगेन बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है आज हमारी ऑडियंस के लिए कि age is not a factor. मतलब आप ज़िंदगी में कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, अपने आप को ग्रो करते रहना चाहिए। आप पढ़िए, आप ट्रैवल करिए, आप घूमिए, तभी आप ज़िंदगी के नए-नए एक्सपीरियंसेस देख सकते हैं, नए-नए लोगों से मिलिए, उनके साथ रिश्ता बनाइए। तो जाने से पहले आप हमारी ऑडियंस को एक छोटे से मैसेज, एक एक सारांश आपकी ज़िंदगी का, आपकी बुक का, आप दो मिनट में हमारी ऑडियंस को आपकी ज़िंदगी का एक छोटा सा सारांश, एक मीठा सा सार बताइए।
मैं तो अपने दोस्तों से, अपने ऑडियंस से यही बताना चाहूँगा कि अगर आपको सक्सेसफुल होना है, बहुत छोटी सी चीज़ है, अपने से बड़े को इज्जत दीजिए, इनिशिएटिव लीजिए किसी चीज़ के लिए। आप ये मत सोचिए कि भाई दूसरा इनिशिएटिव लेकर, आप आगे एक स्टेप आगे बढ़ के इनिशिएटिव लीजिए, अपने को मेंटेन करिए, प्रेजेंटेबल करिए। आपको अपने सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं कि आप कहीं भी जा रहे हैं, आप अपना एक इम्प्रेशन या अपनी एक इमेज छोड़ के आइए, छाप छोड़ के आइए। और आप जब छाप छोड़ के आएंगे तो लोग आपको याद करेंगे। जनसंपर्क एक ऐसी चीज़ है, सब करते हैं लेकिन इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं। आप उसको इम्पोर्टेंस दीजिए, उसको सीखिए, इम्प्लीमेंट करिए।
Wow, very well said. Thank you Doctor Ajay ji, आज आप हमारे साथ आए, स्टूडियो में हमारे साथ जुड़े, दूरदर्शन की इस हिंदी प्रोग्राम Chameli में आप एज अ गेस्ट आए। इतनी खूबसूरती से आपने ना केवल प्रोफेशनली सक्सेसफुल होने के लिए बल्कि पर्सनली भी एक अच्छा इंसान बनने की आपने ये जो छोटी-छोटी खूबसूरत सी टिप्स दी हैं, उससे I am sure आज हमारी ऑडियंस बहुत ही एनरिच हुई है, बहुत ही uh, अमीर हो गई है। <laughs>
थैंक यू. ऐसा तो मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन मैं यही चाहता हूँ कि हर आदमी सक्सेसफुल हो, एक दूसरे को प्यार करिए, एक दूसरे को क्या नाम साथ लेके चलिए।
जी। जी।
इसमें प्यार में team spirit is also very important.
Ji.
Team के साथ आप अकेले कुछ नहीं कर सकते, आपको टीम को साथ लेके चलना पड़ेगा, तभी आप सक्सेसफुल हो सकते
जैसे आपने बोला ना, इंटरनल एम्प्लॉइज़ को भी खुश रखना है, आप उन्हें भी इम्पोर्टेंस देकर उनके साथ ग्रो करना है।
हैं। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी।
तो ये भी एक बहुत ही वैल्यूएबल लेसन रहा है आज हमारी ऑडियंस के लिए। बहुत ही मज़ा आया आपकी <laughs> लाइफ की ये स्निपेट्स और जो एक्सपीरियंसेस सुनने में। मोर देन आपकी बातें सुनने में, ये जो आपकी एक्सपीरियंसेस सुनने में मज़ा आया, उससे जो हमारी लर्निंग हुई, तो वो भी एक बहुत ही खूबसूरत एक्सपीरियंस रहा है पर्सनली मेरे लिए और हमारी सुनने वाली ऑडियंस के लिए भी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे साथ स्टूडियो में आए, हमारे साथ जुड़े।
थैंक यू पूनम जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। मैं चाहूँगा कि आपको किताब दूँ मैं आपको, आप इसको, मेरे यही रिक्वेस्ट है, आप इसको पढ़िए ज़रूर इस किताब को।
Thank you ji. Definitely definitely. Doctor Ajay ji हमें बता रहे थे कि पीआर की क्या महत्वपूर्णता है आज हमारी ज़िंदगी में, ना केवल एक प्रोफेशनल पर्सन ग्रो करने के लिए बल्कि एक अच्छा इंसान बनने के लिए भी। डरिए नहीं, आपके मन में जो भी है वो खुल के बताइएगा, शर्माना नहीं है। ये बहुत इम्पोर्टेंट है ग्रो करने के लिए, एक लोगों के साथ अपना एक कनेक्ट एस्टैब्लिश करने के लिए। आई रियली होप कि आज का ये एपिसोड आप सबको अच्छा लगा, ज़रूर देखिएगा और हम अगले हफ्ते आपसे इसी तरह मिलते रहेंगे दूरदर्शन यादगिरी हिंदी प्रोग्राम Chameli की प्रस्तुति में। तब तक मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबसे विदा लेती हूँ।